गुड मॉर्निंग ट्रेनीज। आज का हमारा टॉपिक है ऑटोमोबाइल उत्सर्जन नियंत्रण प्रणाली। आज के टॉपिक के अंतर्गत हम जानेंगे ऑटोमोबाइल में पॉल्यूशन के कौन कौन से स्रोत हैं, इनके कौन कौन से प्रकार हैं, इनमें से एक प्रकार इवेपोरेशन एमिशन कंट्रोल सिस्टम और उसके भागों के बारे में जानते हुए उसकी कार्यविधि के बारे में जानेंगे। तो आइए शुरू करते हैं आज का टॉपिक ऑटोमोबाइल में प्रदूषण उत्सर्जन के स्रोत। ये तो हम सभी जानते हैं कि इंटरनल कंबशन इंजन में फ्यूल को जलाकर शक्ति प्राप्त करते हैं। इस शक्ति के द्वारा ही मोटर व्हीकल्स चलते हैं। मोटर गाड़ियों में प्रदूषण फ्यूल या हाइड्रोकार्बन के जलने के कारण ही उत्पन्न होता है, जलने के या इनके वेपर के कारण होता है। ऑटोमोबाइल में ऑटो में जो है मुख्य इसके चार स्रोत हैं जिनके द्वारा इन, इसका पॉल्यूशन होता है। नंबर एक फ्यूल टैंक द्वारा, नंबर दो कार्बोरेटर द्वारा, तीन क्रैंक केस द्वारा, चौथा एग्जॉस्ट सिस्टम द्वारा। ये एक व्हीकल दिखाया गया है, इसमें देखिए रिफिलिंग लॉसेज हैं, इवेपोरेटिव इमिशंस हैं, एग्जॉस्ट इमिशन है और क्रैंक का केस लॉसेज है। इन चारों स्रोतों से निकलने वाले पॉल्यूशन को दो भागों में, स्रोतों से निकलने वाले प्रदूषण को दो कैटेगरियों में बांटा गया है, इवेपोरेटिव इमिशन और एग्जॉस्ट एमिशन। इवेपोरेटिव एमिशन के अंतर्गत फ्यूल टैंक और कार्बोरेटर से वाष्पीकृत होकर वायुमंडल में जाने वाला जो पॉल्यूशन है इसके अंतर्गत आएगा, और एग्जॉस्ट एमिशन के अंतर्गत क्रैंककेस और एग्जॉस्ट सिस्टम से निकलने वाला पॉल्यूशन जो सीधे वायुमंडल में छोड़ा जाता है वो आएगा। ये तो हम सभी जानते हैं कि फ्यूल जो होता है हाइड्रोकार्बन्स और लेड कंपाउंड आदि होते हैं उसमें, और हवा जो होती है उसमें ऑक्सीजन और नाइट्रोजन की मात्रा ज़्यादा है वायुमंडल में। तो जब इन दोनों को मिक्स करके कंबशन चैम्बर में जलाया जाता है तो कार्बन मोनोऑक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड और नाइट्रोजन के ऑक्साइड जैसे हानिकारक प्रदूषण जो होते हैं एग्जॉस्ट सिस्टम से निकलते हैं, और इन्हीं में से कुछ अर्धजलित फ्यूल जो होते हैं ब्लो बाई गैस के रूप में क्रैंक शाफ्ट में आते हैं, क्रैंक केस में आते हैं, सॉरी। तो क्रैंक केस में जो ये आते हैं, ये इमिशन भी क्रैंक केस के ब्रीदर ट्यूब द्वारा बाहर वायुमंडल में छोड़े जाते हैं। इस प्रकार इन चार स्रोतों से निकलने वाले जो पॉल्यूशन है उनको दो कैटेगरियों में बांटा गया, इवेपोरेटिव एमिशन और एग्जॉस्ट एमिशन। तो इन दोनों में से आज हम उनमें से एक प्रकार इवेपोरेटिव एमिशन के बारे में जानेंगे।
इवेपोरेशन एमिशन मतलब वाष्पीकृत होकर जो पॉल्यूशन हो रहा है उसके अंतर्गत, क्योंकि हम ये सब जानते हैं कि फ्यूल बहुत तेज़ी से वाष्पीकृत होता है, इसलिए यदि फ्यूल सिस्टम तथा फ्यूल टैंक वायुमंडल के लिए खुला रहेगा तो 24 घंटे पॉल्यूशन करेगा। और एक अनियंत्रित वाष्पीकृत उत्सर्जन के द्वारा एक वाहन द्वारा जो टोटल पॉल्यूशन होता है उसका 20 परसेंट ये इवेपोरेटिव के माध्यम से होता है, क्योंकि ईंधन वाष्प में विभिन्न प्रकार के हाइड्रोकार्बन्स होते हैं। जब ये हाइड्रोकार्बन्स हवा और सूर्य के प्रकाश में क्रिया करते हैं तो स्मोक का निर्माण करते हैं। Evaporation एमिशन कंट्रोल सिस्टम द्वारा फ्यूल टैंक और फ्यूल सिस्टम में फ्यूल को वाष्पीकृत होकर वायुमंडल में जाने से रोकने के लिए वाहन के फ्यूल टैंक और फ्यूल सिस्टम को वायुमंडल के सापेक्ष में सील कर दिया जाता है। Evaporation एमिशन कंट्रोल सिस्टम के भाग, इस सिस्टम के मुख्य भाग है। फ्यूल टैंक, फ्यूल टैंक के ऊपरी हिस्से में फ्यूल के फैलाव के लिए कुछ स्थान बना होता है ताकि गर्मी के दिनों में फ्यूल बगैर ओवरफ्लो अथवा ई-वेप सिस्टम को प्रेशर के साथ लीक न करे, इसलिए उसके लिए थोड़ा सा स्थान फ्यूल टैंक में बना देते हैं। दूसरा है गैस कैप। पुरानी गाड़ियों में फ्यूल टैंक कैप, जिसको हम गैस कैप बोल रहे हैं, में प्रेशर या वैक्यूम वाल्व, रिलीफ वाल्व दिया जाता था, परंतु आधुनिक गाड़ियों में इसको पूर्णतः सील्ड किया जाता है। लिक्विड वेपर सेपरेटर या फ्यूल टैंक के ऊपरी हिस्से में लगा होता है या एक्सपेंशन या ओवरफ्लो टैंक टैंक का हिस्सा हो सकता है। इसके द्वारा लिक्विड या गैसोलीन को वेंट लाइन, जिसके द्वारा ईवैप्स कनस्तर में जाने से रोका जाता है। ईवैप कनस्तर यह एक छोटा गोल आयताकार प्लास्टिक का अथवा स्टील का बना हुआ कनस्तर होता है जो गाड़ी में कहीं भी लगता है, लगाया जा सकता है, परंतु इसको ऐसी जगह लगाते हैं जहां ये साधारणतः हमको दिखाई ना दे डायरेक्ट देखने में। इस कनस्तर में एक किलो या एक से दो पाउंड एक्टिव चारकोल भरा जाता है। यह चारकोल इस प्रकार कार्य करता है जैसे कि स्पंज सोख लेता है ना, ऐसे ही ये फ्यूल की जो भाप होती है, जो वेपर होती है, उसको सोख लेता है। ई वेप सिस्टम की कार्यविधि, जब इंजन को स्टार्ट किया जाता है तो कंट्रोल, आधुनिक गाड़ियों में इंजन कंट्रोल यूनिट सेंसर से के डाटा के अनुसार सोलोनाइड पर्ज वाल्व को ओपन करता है और थ्रोटल बॉडी का वैक्यूम सीधा चारकोल कनस्तर के द्वारा प्रेशर कंट्रोल वाल्व में पहुंचकर उसे खोल देता है और फ्यूल वेपर फ्यूल टैंक से प्रेशर कंट्रोल वाल्व द्वारा सीधे चारकोल कनस्तर में आ जाती है और फिर यहाँ से फ्यूल की वेपर हाइड्रोकार्बन्स हवा के साथ पुर्ज वाल्व से होते हुए थ्रोटल बॉडी में पहुंचती है। जब पुर्ज वाल्व आंशिक रूप से या पूर्ण रूप से बंद होता है तो चारकोल कनस्तर फ्यूल वेपर के हाइड्रोकार्बन्स को स्टोर करता है।
इस प्रकार इंजन की आवश्यकता के अनुसार ईसीएम पुर्ज वाल्व को ऑपरेट करता है, जिसके कारण किसी भी स्थिति में फ्यूल की वेपर की हानि नहीं होती। इसको एक चित्र के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं। ये पहले जो पुरानी गाड़ियाँ थी उसमें जब ईसीएम यूज़ नहीं हुआ था तो उसमें क्या करते थे, वैक्यूम ऑपरेटेड पुर्ज वाल्व प्रयोग किया जाता था, जो थ्रोटल के पास से वैक्यूम लाइन दे देते थे। जैसे ये इसमें आप चित्र के माध्यम से समझिए, ये वेपर आई, यहाँ से रोल ओवर वाल्व के ज़रिए ये कनस्तर में आई, चारकोल कनस्तर में। अब जब इंजन स्टार्ट हुआ तो यहाँ से ये वैक्यूम क्रिएट हुआ, ये वैक्यूम के कारण पुर्ज वाल्व ओपन हुआ और ये चार चारकोल कनस्तर के द्वारा इनलेट मैनिफोल्ड में फ्यूल वेपर पहुंचाई गई। इस प्रकार ये सिस्टम काम करता था। आधुनिक गाड़ियों में इस टाइप से जिनमें ईसीएम यूज़ होता है इस टाइप से रहता है, उसमें यहाँ हर जगह लगभग सेंसर लगे रहते हैं। यहाँ जैसे फ्यूल लेवल का सेंसर लगा है, यहाँ फ्यूल टैंक प्रेशर का सेंसर लगा है, फ्यूल कैप पूर्णतः सील्ड है। अब इसमें जब यहाँ से वेपर जाके कंटेनर में पहुँचती है, वेपर कंटेनर में, तो यहाँ जब ईसीएम इन सबसे डाटा लेके इन सबसे डाटा लेता है और उसके बाद कितना फ्यूम या कितना फ्यूल ये फ्यूल की वेपर को थ्रोटल बॉडी में छोड़ना है उस हिसाब से पुर्ज वाल्व को ओपन करता है और यहाँ से वेंट सोलोनाइड से फ्रेश हवा के आने के लिए मार्ग खोलता है। जैसी हवा इसमें आती है तो अपने साथ यहाँ से ये वैक्यूम, यहाँ से पुर्ज वाल्व खुलता है और वैक्यूम के ज़रिए ये थ्रोटल बॉडी में चली जाती है। इस प्रकार ये सिस्टम काम करता है। इसको एक एनिमेटेड वीडियो के माध्यम से समझने का प्रयास करते हैं।
के कंस्ट्रक्शन के ऊपर तो कार की फ्यूल टैंक में एक रोल ओवर वाल्व के साथ एक फ्यूल प्रेशर सेंसर लगा हुआ होता है। अब जो रोल ओवर वाल्व है उसके साथ कनेक्ट होता है प्रेशर कंट्रोल वाल्व। अब प्रेशर कंट्रोल वाल्व है उसके साथ लगा होगा एक चारकोल कैनिस्टर, और अब जो चारकोल कैनिस्टर है उसके अंदर एक ब्रीथिंग लाइन होगी और एक होगी आउटपुट लाइन। अब जो आउटपुट लाइन है वो जाएगी सीधी चारकोल कैनिस्टर से पर्ज सोलेनॉइड वाल्व के अंदर, और पर्ज सोलेनॉइड वाल्व के साथ हॉस पाइप के थ्रू कनेक्ट होगा एक पर्ज फ्लो सेंसर, और फ्लो सेंसर के बाद हॉस पाइप कनेक्ट होगी सीधी थ्रोटल बॉडी के साथ। अब जो थ्रोटल बॉडी है उसके अंदर obviously manifold absolute pressure sensor लगा होगा, यानी कि manifold absolute pressure sensor, fuel pressure sensor और पर्ज फ्लो सेंसर को कनेक्ट किया जाएगा इंजन मैनेजमेंट यूनिट के साथ, और आखिर में इंजन मैनेजमेंट यूनिट को कनेक्शन दिया जाएगा पर्ज कंट्रोल वाल्व के साथ, ताकि वो फ्लो को कंट्रोल कर सके।
अब आते हैं वर्किंग के ऊपर, तो इसके अंदर सबसे पहले सेंसर से शुरुआत करते हैं। तो फ्यूल टैंक में लगा हुआ fuel tank pressure sensor fuel tank के अंदर फ्यूल का जो प्रेशर है उसे डिटेक्ट करेगा और उसका डेटा इंजन मैनेजमेंट यूनिट को सप्लाई करेगा। अब जो पॉज फ्लो सेंसर है वो थ्रोटल बॉडी में जाने वाली फ्यूल की वेपर का अमाउंट डिटेक्ट करेगा और उसके मुताबिक उसका डेटा इंजन मैनेजमेंट यूनिट को देगा। अब लास्ट में जो एमएपी सेंसर लगा है वो थ्रोटल बॉडी में जाती हुई जो एयर है उसका प्रेशर सेंस करेगा और उसके मुताबिक डेटा इंजन मैनेजमेंट यूनिट को पास करेगा। अब सिस्टम ऑपरेशन की बात की जाए तो इंजन जब बंद होगा तब अगर फ्यूल वेपोराइज होना स्टार्ट होता है तो वेपर रोल ओवर वाल में से होके सीधी प्रेशर कंट्रोल वाल में जाएगी और वहां पे जगह होने पर स्टोर होगी। अब जैसे ही आप इंजन स्टार्ट करेंगे या फिर इंजन स्टार्ट होता है तो इंजन मैनेजमेंट यूनिट सेंसर के डेटा के मुताबिक सोलेनॉइड पर्ज वाल्व को ओपन करेगा और थ्रोटल बॉडी का वैक्यूम सीधा चारकोल कैनिस्टर के थ्रू प्रेशर कंट्रोल वाल्व में पहुंचेगा और जिसके कारण जो प्रेशर कंट्रोल वाल्व है वो ओपन होगा और फ्यूल वेपर जाएगी चारकोल कैनिस्टर में, जो कि फ्यूल वेपर के हाइड्रोकार्बन्स को एयर के साथ आगे थ्रोटल बॉडी तक जाने देंगे। अब अगर पार्शियल सोलेनॉइड वाल्व क्लोज होता है या ओपन होता है तो चारकोल कैनिस्टर फ्यूल वेपर के हाइड्रोकार्बन्स को स्टोर करने का काम करेगा, जिसके कारण स्पेसिफिक कंडीशन में एमिशन लॉस ना हो। तो इसी तरह फ्यूल वेपर को एज अ फ्यूल यूज करके व्हीकल का टोटल एमिशन कम करने के लिए और व्हीकल की एफिशिएंसी को बढ़ाने के लिए ईवीएपी सिस्टम व्हीकल के अंदर लगाई जाती है।
आशा करता हूँ आपको आज का टॉपिक समझ में आया होगा। धन्यवाद।